टीम इंडिया के गबर शिखर धवन ने धमाकेदार अंदाज से कर दी है वेस्ट अंडीज दोरे की शुरुआत। बतावर कप्तान टीम को फ्रंट से लीड करते हुए शिखर ने क्विन्स पार्क में खेली है एक कप्तानी पारी जिसके बाद भारती कप्तान ने हासिल की है बड़ी उपलब दी और अपनी जबरदस्त बैटिंग से जीता है अपने फैंस का दिल। तो आखिर वेस्टंडीज के खिलाफ पहले वंटे मैच में किस तरह शिखर धवन ने बतावर कप्तान पहले मैच में जीत लिया सबका दिल। जानने के लिए देखिए हमारा ये रिपोर्ट। दोस्तों भारत और वेस्टंडीज के बीच तीन मैचों की वंटे सरिंखला का पहला मुकाबला पूर्ट ओफ स्पिन के क्विन्स पार्क ओवल स्टेडियम में खेला जा रहा है जहां पर शेकर धवन ने पहले मैच में ही एक जबरदस्त पारी खेली है आपको बता दें इस पल्लेबाज ने सबसे पहले शुबमन गिल के साथ मिलकर भारती टीम को बहत्रीन शुरुआत दिलाई जहां इस धौरान दोनों ही पल्लेबाजों ने वेस्ट अंडीज की कमजोर गेंदबाजी के परखचे उड़ा के रख दिये और पहले विकेट के लिए केवल 17.4 ओवर में 119 रनों की दूफानी साजेदारी कर दी इस बिच गिल ने सभी का दिल जीता और अपने वंडे करियर का पहला अर्ध शतक जड़ दिया हलांकि गिल शतक लगाने का सुनहरा मौका चूग कर गये और तिरपन गेदों में 64 रनों की शांदार पारी खेल कर आउट हो गये लेकिन भारती कप्तान दूसरे चोर पर डटे रहे और उन्होंने अपनी शांदार पारी जारी रखी भारती कप्तान एक लीडर की तरह सामने से टीम का नेतर्तों करते हुए बल्ले से रनों की बरसाद करते रहे और देखते ही देखते उन्होंने भारती टीम को काफी इसके साथ ही शेखर ने अपनी पारी के दोरान एक विशेश उपलब्धी हासिल कर ली। दरसल बतौर कप्तान शेखर ने क्विन्स पाक ओवल मैदान में अपना सरवाधिक स्कोर दर्ज कर लिया है। जीता है। साथ ही भारती टीम भी पहली पारी में एक बड़े स्कोर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। दोस्तों आप शेखर दवन की बल्लेबाजी को दस में से कितने अंक देना चाहेंगे। अपनी राय कॉमेंट करके ज़रूर बताइए। और ऐसे ही शांदार हो तो इसे लाइक करना बिलकुल ना भूलें।